जय माता दी, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में। तो मित्रों, आज मैं बताने वाली हूँ कन्या पूजन के रूल्स, यानी कि आपको किस विधि से कन्या का पूजन करना चाहिए। अगर आप सही विधि से पूजा नहीं करते हैं तो आपके जीवन में कई परेशानियाँ आ सकती हैं। तो चलिए आज जानते हैं सही तरीके से कन्या पूजन करना। तो मित्रों, नवरात्रि के दौरान कन्या पूजन का जो महत्व है वो बहुत ही खास होता है, क्योंकि कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना जाता है, साथ ही देवी लक्ष्मी का भी स्वरूप माना जाता है। यह अनुष्ठान आमतौर पर अष्टमी व नवमी तिथि पर किया जाता है, लेकिन कुछ लोग इसे नवरात्रि के अन्य दिन पर भी करते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार देवी दुर्गा ने राक्षस कालासुर को हराने के लिए एक युवा लड़की के रूप में अवतार लिया था, इसलिए नवरात्रि पर कन्या पूजन का आयोजन किया जाता है, क्योंकि छोटी-छोटी कन्याओं में शेरों वाली माता का वास होता है। तो वहीं इस दौरान कुछ खास नियम का पालन करना चाहिए जिससे कि आपकी जो पूजा है पूर्ण फल दे सके। तो वो क्या है, चलिए जानते हैं, और कन्या पूजन का जो सही विधि है वो भी जानते हैं। तो मित्रों, वर्ष 2024 में कन्या पूजन जो है 10 अक्टूबर को, अष्टमी की जो कन्या पूजन है वो 10 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट पर शुरू होगी। वही इस तिथि का समापन जो है 11 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर छः मिनट पर होगा। तो पंचांग के आधार पर जो दुर्गा अष्टमी और नवमी एक साथ 11 अक्टूबर को ही मनाई जाएगी। तो ऐसे भी इस साल कन्या पूजन का जो आयोजन होगा वो 11 अक्टूबर को होगा। तो आइए मित्रों, कन्या पूजन के कुछ नियम हैं जिसे हम जान लेते हैं। तो अनुष्ठान की शुरुआत जो है कन्याओं के स्वागत से करनी चाहिए। इसके बाद उनके पैर धोकर उन्हें आसन पर बिठाएं। फिर आप कलावा, पवित्र धागा, माथे पर लाल कुमकुम लगाएं। फिर इसके बाद पूड़ी, काले चने, नारियल और हलवे का भोग जो है उनको खिलाएं। कन्या को उपहार में जैसे चुनरी, चूड़ी, बिंदी, नए वस्त्र दें। फिर फल और दक्षिणा क्षमता अनुसार दें। इसके साथ ही पैर छूकर कन्याओं का आशीर्वाद जरूर लें। अंत में उन्हें थोड़ा अक्षत देकर उन्हें अपने घर तक छोड़कर आए और इस दौरान तामसिक चीज़ों से परहेज करें। तो बस ये जो है नियम मैंने बताया है कन्या पूजन का, बस आपको ये नियम ध्यान रखना है और इस तरीके से कन्या पूजन करिए, माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहेगी। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताएं, फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन प्रेस कर सब्सक्राइब कर लें। माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। जय माता दी।